हम्म हेलो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 1.143, आ, इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा, लेकिन ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा, हम्म, क्लास में डिस्कस करने वाला क्वेश्चन है और काफ़ी ज़्यादा क्लास में, मतलब मैं तो इसको, अ, एग्जांपल लेता हूँ सेंटर ऑफ मास के एक्सेलरेशन में क्लास में, तो फेमस है। लेकिन मुझ-, मैंने आपको जैसे बोला था कि अब मैं सारे क्वेश्चन के सोल्यूशन दूंगा तो इसका भी दूंगा, ठीक है ना। तो इसका सोल्यूशन देखते हैं। इसमें बोलना है कि एक पुली है जो आइडियल है, मतलब मासलेस है, फ्रिक्शनलेस है, दो मास है M one and M two. ये कह रहे हैं कि, अ, इनके सेंटर ऑफ इनर्शिया मतलब सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन क्या होगा ये बताइए। तो सिंपल सा है, एटवर्ड मशीन में इसका एक्सेलरेशन ए, इसका एक्सेलरेशन ए अगर हम मान लें तो इस एक्सेलरेशन की value M one G minus M two G upon M one plus M two आएगी, ठीक है ना। और अगर सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन निकालना है तो इस डायरेक्शन को चलो पॉजिटिव मान लेते हैं, तो क्या लिखेंगे, M one A minus M two A divided by M one A one plus M two A two upon M one plus M two, वो वाला फार्मूला यूज़ किया है मैंने। तो यहाँ से बच्चों ए सी एम की वैल्यू आती है M one minus M two upon M one plus M two into A. ये रहा ए, तो ए की वैल्यू अगर हम पुट कर दें तो ए की वैल्यू जो है वो ये आ जाती है, ठीक है। और फाइनली जो आंसर आता है बड़ा इंटरेस्टिंग सा, बड़ा मज़ेदार सा, और वो ये कि एम वन बड़ा हो या एम टू बड़ा हो इससे फ़र्क नहीं पड़ता है, गारंटी है कि ये एक्सेलरेशन पॉजिटिव आएगा, मतलब गारंटी है कि सेंटर ऑफ मास नीचे ही जाएगा, ठीक है ना। इसको यूँ भी सोच सकते हैं कि किसी भी सिस्टम की ग्रेविटेशनल पोटेंशियल energy अगर उस फ्री फॉल कर रहा है या, या नेचुरल प्रोसेस हो रहा है तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल energy डिक्रीज ही हो रही होगी, है ना, तभी तो वो हो रहा होगा। तो ऐसे भी कह सकते थे हम लोग। तो उम्मीद करता हूँ ये सोल्यूशन समझ में आया होगा और अच्छा क्वेश्चन है, खुद से भी कर सकते थे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।